हाँ तो गाइज आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको कुछ इस तरीके का रेड कलर टोन का इफेक्ट, साथ ही साथ एक्वा कलर टोन देख पा रहे हो भाई, फोटो एकदम बवाल लग रही है भाई। तो कुछ इस तरीके की फोटो एडिट करना आज की इस वीडियो में हम आपको लाइटरूम ऐप से सिखाएंगे। ये देख पा रहे हो कि फोटो देखने में कितनी ज्यादा औसम लग रही है। एंड इस वीडियो के लास्ट में हम आपको एक और तरीका बताएंगे जिससे आप अपनी फोटो को सिर्फ एक क्लिक में एडिट कर सकते हो, कुछ इस तरीके का, ठीक है। तो गाइज बिना किसी देरी के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हाँ तो गाइज ये रही हमारी नॉर्मल फोटो, आप देख पा रहे हो कि ये बिल्कुल ही रॉ पिक्चर है। एंड इस फोटो को जस्ट हम सेंड पे क्लिक कर देंगे एंड इस फोटो को अभी हम ओपन कर लेंगे लाइटरूम ऐप के अंदर, ठीक है। तो अभी हम जस्ट इसको ऐड टू एलआर कर देंगे एंड ये फोटो जो है हमारी लाइटरूम ऐप के अंदर ऐड हो चुकी है। तो अभी हम लाइटरूम ऐप को यहाँ से ओपन कर लेंगे। जस्ट आपको नोटिफिकेशन बार में जाना है एंड यहाँ से इंपोर्ट फिनिश्ड का एक नोटिफिकेशन मिल जाएगा, उस पर आपको टैप कर देना है, ठीक है। अब गाइस यहाँ से हम लाइटरूम ऐप के अंदर आ चुके हैं। अब आपको ऑल फोटोज पे क्लिक करना है। ऑल फोटोज पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का आपको इंटरफेस दिखाई देगा। अब आपको अपनी फोटो को सिलेक्ट करना है। फोटो को सिलेक्ट करने के बाद गाइज मैं आपको पहले बता दूं कि भाई इस वीडियो को तो आप बिल्कुल भी स्किप मत करना, क्योंकि पूरे यूट्यूब पे आपको कुछ इस तरीके का वीडियो नहीं मिलेगी जिसमें आपको ऐसा कलर टोन डालना सिखाया गया हो, ठीक है। तो वीडियो को प्रॉपरली शुरू से लेकर लास्ट तक देखना। गाइज सबसे पहले इस वीडियो में हम लाइट के एडजस्टमेंट करेंगे। लाइट के एडजस्टमेंट करने के लिए आपको यहाँ से लाइट वाले टूल पे क्लिक करना है। यहाँ से गाइज आपको कॉन्ट्रास्ट को कुछ इस तरीके से बढ़ा देना है, ठीक है। हाईलाइट्स को लगभग यहाँ पे हम माइनस टेन कर देंगे एंड यहाँ से हम शेडोज को लगभग यहाँ से प्लस सिक्स कर देंगे, ठीक है। एंड यहाँ से व्हाइट्स को कर लेंगे माइनस लगभग माइनस एट एंड यहाँ पे ब्लैक्स को भी माइनस सिक्स कर लेना है, ठीक है। एंड इतना हो जाने के बाद फोटो में जो है हमारी लाइट की एडजस्टमेंट कंप्लीट हो चुकी है। लाइट की एडजस्टमेंट हो जाने के बाद गाइस अब आपको चलना है इस इफेक्ट वाले टूल के अंदर, ठीक है। इफेक्ट वाले टूल के अंदर आ जाने के बाद सबसे पहले गाइस यहाँ से हम टेक्सचर को लगभग प्लस एट कर लेंगे एंड क्लियरिटी को प्लस सिक्स कर लेंगे, ठीक है। ये दो काम आपको कर लेना है। अब गाइस कुछ इस तरीके से डी हेज को लगभग प्लस एट कर लेना है एंड विग्नेट को लगभग यहाँ से माइनस सिक्सटीन कर लेना है, ठीक है। माइनस सिक्सटीन यानी माइनस सोलह कर लेने के बाद मिड पॉइंट को भी आपको कुछ इस तरीके से माइनस मतलब सोलह कर लेना है लेफ्ट साइड की तरफ, ठीक है। इतना हो जाने के बाद फेदर को कुछ इस तरीके से हम बढ़ा देंगे। फेदर लगभग आपको 74 के आसपास रख लेना है, ठीक है। एंड इस टूल के अंदर बस आपको इतना ही कुछ करना है। अब जो सबसे मेन चीज़ आता है ना पूरे photo editing को चेंज करने के लिए, वो यहाँ पे आता है। आपको गाइस कलर वाले टूल के अंदर चलना है। इस टूल को आप बिल्कुल ध्यान से समझिए, ठीक है। यहाँ से गाइस सबसे पहले हम टेम्प को कुछ इस तरीके से बढ़ा देंगे, लगभग प्लस टेन कर लेंगे, ठीक है। प्लस टेन कर लेने के बाद फोटो के अंदर कुछ इस तरीके का येलो सा एक कुछ इफेक्ट आ जाएगा एंड टिंट को कुछ इस तरीके से माइनस सिक्स कर लेना है, ठीक है। माइनस सिक्स कर लेने के बाद देख पा रहे हो कि ये दोनों का कलर का जो है कॉम्बिनेशन बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है, लेकिन अभी हमें आगे वीडियो में बहुत कुछ करना है। यहाँ से गाइस सबसे पहले वाइब्रेंस को बढ़ा देंगे एंड वाइब्रेंस को लगभग आपको 17 के आसपास रखना है, 17 आपको बढ़ा देना है। वाइब्रेंस बढ़ा देने के बाद गाइज अब जो है मिक्स टूल के अंदर चलना है एंड मिक्स टूल को देख के आपको बिल्कुल घबराना नहीं है। यहाँ पे बहुत सारा आपको कलर दिखेगा एंड बहुत सारे लोग यहीं पे मिस्टेक कर देते हैं और अपनी फ़ोटो को एडिट नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो जो स्टेप मैं बता रहा हूँ आप सेम उसको फॉलो कीजिए, आप अपनी फ़ोटो को बिल्कुल अच्छे तरीके से एडिट कर पाएंगे, ठीक है।
अब गाइस सबसे लास्ट वाले कलर के अंदर आना है एंड इसका सेचुरेशन कुछ इस तरीके से जीरो कर लेना है, लगभग माइनस हंड्रेड कर लेना है, ठीक है। अब इसका भी सेचुरेशन माइनस हंड्रेड कर लेना है एंड इन दोनों को आपको ह्यू को भी माइनस हंड्रेड कर लेना है, मतलब लेफ्ट साइड की तरफ आपको कर लेना है, ठीक है। इतना हो जाने के बाद फोटो कुछ इस तरीके की जो है दिख रही है, आप देख पा रहे हो। एंड अब गाइज आपको आ जाना है यहाँ से ग्रीन वाले कलर के अंदर एंड ग्रीन कलर को सिलेक्ट करके सिंपल से इसकी ह्यू को चेंज कर लेना है, पूरे लेफ्ट साइड की तरफ कर देना है। एंड लेफ्ट साइड की तरफ कर देने के बाद गाइज अब आपको येलो कलर लेना है एंड इसकी भी ह्यू को कुछ इस तरीके से लेफ्ट साइड की तरफ कर देना है, ठीक है। बस आपको यही काम करना है। एंड इतना कर लेने के बाद गाइज अब आपको सिंपल से डन पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। अब देख पा रहे हो गाइज कि फोटो के अंदर कुछ इस तरीके का कलर टोन जो है आ चुका है एंड ये फोटो बिल्कुल अभी रेड टोन में नहीं हुआ है। रेड टोन डालने के लिए गाइज आपको नीचे की तरफ जाना है एंड यहाँ से आपको एक प्रोफाइल्स का ऑप्शन मिलेगा, प्रोफाइल्स पे आपको टैप करना है एंड यहाँ आपको फेवरेट्स पे टैप करना है, ठीक है। एंड इस पे टैप करने के बाद कुछ इस तरीके से ऊपर करना है एंड यहाँ से आपको आर्टिस्टिक को सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। आर्टिस्टिक सेलेक्ट कर लेने के बाद आर्टिस्टिक जीरो थ्री आपको अप्लाई करना है इस फोटो में एंड ये अप्लाई करने के बाद इसकी कुछ इस तरीके से हम वैल्यू को बढ़ा देंगे, लगभग 131 कर देंगे, एक सौ इकतीस के आसपास आपको रख लेना है एंड आपको सिंपल से डन कर लेना है, ठीक है। अब देख पा रहे हो गाइस कि हमारी फोटो में रेड टोन जो है आ चुका है, लेकिन गाइस साथ ही साथ हमारा स्किन भी रेड रेड दिख रहा है, ठीक है। तो इस चीज़ को सही करने के लिए हम दोबारा से जाएंगे लाइट वाले और सॉरी कलर वाले टूल के अंदर, मिक्स टूल के अंदर एंड इस बार गाइज आपको रेड कलर का कुछ इस तरीके से सेचुरेशन को बढ़ा देना है, लगभग 25 कर लेना है। एंड अब आपको आना है इस कलर के अंदर, ये आप देख पा रहे हो ऑरेंज कलर है जो कि हमारे स्किन का कलर होता है। तो सिंपल से इसका सेचुरेशन कुछ इस तरीके से कम कर लेना है, सेचुरेशन लगभग माइनस फोर्टी फोर कर लेना है एंड यहाँ से लुमिनेंस को बढ़ाकर लगभग 16 के आसपास यानी 16 कर लेना है, ठीक है। एंड ये हो जाने के बाद देख पा रहे हो कि फोटो बहुत ज़्यादा मस्त लगने लग गया। येलो कलर के अंदर आने के बाद कुछ इस तरीके से इसकी लुमिनेंस को कम कर लेना है एंड यहाँ से इसकी यहाँ पे सेचुरेशन को बढ़ा लेना है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको ग्रीन कलर दिखेगा, इसका भी सेचुरेशन कुछ ऐसे कम करना है एंड लुमिनेंस को भी कम कर लेना है, ठीक है। ये काम आपको कर लेना है एंड ये काम कर लेने के बाद आपको सिंपल से डन पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। डन पे क्लिक कर लेने के बाद गाइस इस फोटो के अंदर अभी हम दो चीज़ करेंगे, ठीक है। एक तो जाएंगे हम इस टूल के अंदर एंड यहाँ से आप नॉइज़ रिडक्शन को कुछ इस तरीके से बढ़ा लेंगे लगभग 20 के आसपास एंड शार्पनिंग को भी आपको बढ़ा लेना है लगभग 60 के आसपास, ठीक है। एंड कॉन्ट्रास्ट को बढ़ा लेंगे, साथ ही साथ कलर नॉइज़ रिडक्शन भी बढ़ा लेंगे, ठीक है। एंड यहाँ डिटेल्स और स्मूथनेस बढ़ा लेना है। एंड इतना काम हो जाने के बाद गाइज अब आपको इफेक्ट वाले टूल के अंदर दोबारा चलना है एंड यहाँ पे देख पा रहे हो फोटो के अंदर कुछ इस तरीके का एडजस्टमेंट हो रखा है, ठीक है। तो इसे आपको बिल्कुल नहीं छेड़ना, अभी हम सिंपल से यहाँ से बैक करेंगे, ठीक है। बैक करने के बाद फोटो जो है हमारी कुछ इस तरीके की लग रही है एंड इस फोटो के अंदर जो व्हाइट वाला पार्ट है इसके अंदर गाइज हम एक कलर डालेंगे जो है एक्वा कलर। तो एक्वा कलर को डालने के लिए आपको सिंपल से नीचे की तरफ आना है एंड यहाँ से गाइज ऊपर की तरफ आना है एंड यहाँ पे आपको एक मास्क का ऑप्शन दिखेगा, जस्ट गाइज आपको मास्क पे क्लिक करना है एंड इस पे क्लिक करने के बाद आपको प्लस वाले आइकॉन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। एंड इस पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का आपको इंटरफेस दिखाई देगा एंड यहाँ पे बहुत सारा जो है ऑप्शन आपको दिख जाएगा, ठीक है। अब अब गाइज आपको सिंपल से कलर यहाँ पे कलर रेंज का ऑप्शन मिलेगा, जस्ट आपको कलर रेंज पे क्लिक करना है एंड जैसे आप इस पे क्लिक करोगे कुछ इस तरीके का जो है आइकॉन शो हो जाएगा। एंड यहाँ से गाइज आपको जो है कलर रेंज सेलेक्ट करना है। याद रहेगा गाइज आपको कुछ इस तरीके से ऐसा सेलेक्ट करना है जिसमें आपका ज़्यादा फेस कवर ना हो। देख पा रहे हो जैसे कि यहाँ पे कवर हो चुका है, लेकिन यहाँ पे हम रिफाइन को कम कर देना है, ठीक है। रिफाइन को इतना रखना है कि ताकि हमारे स्किन वगैरह पे कोई इफेक्ट ज़्यादा ना आए, ठीक है। एंड रिफाइन की वैल्यू लगभग हम इतना कर देते हैं, लगभग यहाँ पे हम प्लस टू कर दे रहे हैं। एंड इतना हो जाने के बाद गाइज जस्ट आपको अप्लाई पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। अप्लाई पे क्लिक कर लेने के बाद गाइज अब आपको यहाँ से कलर वाले टूल के अंदर दोबारा चलना है एंड इसको टेम्प को कुछ इस तरीके से जो है माइनस एट रख देना है, ठीक है। टेम्प को पूरा माइनस हंड्रेड कर देना है एंड माइनस हंड्रेड कर देने के बाद यहाँ पे आपको मिल जाएगी सेचुरेशन। तो सेचुरेशन को लगभग हम लेफ्ट साइड की तरफ माइनस सेवन रखेंगे, ठीक है। अब यहाँ से जो है कलर को सिलेक्ट करना है, जो भी आपको मतलब कलर फिल करना है। हालांकि हमने थंबनेल पे ये वाला कलर दिखाया तो हम यही फिल करके आपको दिखाएंगे, ठीक है। एंड इसकी ह्यू को लगभग लेफ्ट राइट आपको करके देख लेना है, लगभग यहाँ पे माइनस फोर पॉइंट थ्री कर लेना है एंड आपको सिंपल से डन पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। अब गाइज इतना हो जाने के बाद गाइज देख पा रहे हो फोटो के अंदर ये देखो बिफोर एंड ये देख पा रहे हो आफ्टर, कुछ इस तरीके का कलर टोन जो है आ जाएगा। लेकिन अभी भी गाइज देख पा रहे हो कि स्किन ना थोड़ा स्किन पे जो है थोड़ा थोड़ा कलर दिख रहा है। तो इस चीज़ को रिमूव करने के लिए गाइज अब आपको चलना है सिंपल से इस इफेक्ट वाले टूल के अंदर, डिटेल वाले टूल के अंदर एंड यहाँ से गाइज आपको नॉइज रिडक्शन को कुछ इस तरीके से बढ़ा लेना है, ठीक है। जैसे आप बढ़ा लोगे ये कलर जो है हाइड हो जाएगा, कुछ हद तक हाइड हाइड हो जाएगा एंड अब आपकी फ़ोटो में बिल्कुल मतलब उतना नज़र नहीं आएगा। एंड देख पा रहे हो कि फ़ोटो भी बहुत ज़्यादा देखने में मस्त लगने लग गया। एंड इतना हो जाने के बाद अब आपको सिंपल से इस ऑप्टिक्स वाले बटन पे क्लिक करके इन दोनों को आपको ऑन कर लेना है। तो गाइस देख पा रहे हो कि हमारी फ़ोटो एडिटिंग हो चुकी है, ये बिफोर की फ़ोटो है एंड ये आफ्टर की फ़ोटो है, ठीक है। तो गाइस बहुत ही मस्त लग रहा है फोटो। एंड अब गाइस आपको जस्ट यहाँ शेयर वाले आइकॉन पे क्लिक करके सेव टू डिवाइस कर लेना है। ये फोटो जो है हमारी गैलरी में इजीली सेव हो जाएगी। सो I hope guys आज की ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। एंड इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी सीखने को मिला तो भाई वीडियो को लाइक करके चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कर लेना। इस तरह के वीडियो आपको हमारे चैनल पर डेली देखने को मिलती रहती है। So I will see in the next video guys, love you all, take care, bye bye.